भाई वायरस 22 हाई किए जा रहे हैं, हाई नो। अच्छा क्या दिक्कत है वायरस, बताओ क्या समझ में नहीं आया? वैसे रोलिंग और रोटेशन की थोड़ा सा बेसिक समझ में पता होने चाहिए पहले से, क्योंकि हम यहाँ पे क्वेश्चंस कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पे कॉन्सेप्ट को सिर्फ टच कर रहे हैं, मतलब कॉन्सेप्ट डिटेल में नहीं कर रहे हैं। तो अगर रोटेशन और रोलिंग की आपको कॉन्सेप्ट डिटेल में करनी है तो रोटेशन और रोलिंग के ऊपर जो मेरा वीडियो है, वीडियो लेक्चर, वो आप डिटेल में देख लेना। उसमें सिर्फ यही है कि ये सब चीजें हम लोग करते कैसे हैं। यहाँ पे तो हम क्वेश्चन सॉल्विंग पे, प्रॉब्लम सॉल्विंग पे ज्यादा फोकस कर रहे हैं, और वो प्रॉब्लम्स जो कि नीट 2020 में 26 जुलाई 2020 को आ सकते हैं, हम उन प्रॉब्लम से फोकस कर रहे हैं, हम उनके कॉन्सेप्ट कर रहे हैं, टच कर रहे हैं खाली, हम उनको डिटेल में डिराइव विराइव नहीं करने बैठ रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। Rotational Motion का एक और क्वेश्चन मेरे हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, Moment of Inertia से रिलेटेड, Moment of Inertia निकालने से रिलेटेड। आपको एक सिस्टम ऑफ बॉडीज दी होगी और आपको Moment of Inertia पूछेंगे सिस्टम का, कंपोजिट सिस्टम का। ये याद रख लो, आएगा नीट 26 जुलाई 2020 को, कंपोजिट बॉडीज का Moment of Inertia निकालना। और जो कॉन्सेप्ट यूज करेंगे उसी कॉन्सेप्ट को यूज करके हो सकता है क्वेश्चन के डेटा वेटा बदल जाए, कॉन्सेप्ट जरूर आएगी 100%। क्वेश्चन पढ़ रहा हूं। Two thin disc, disc flat, each of mass m and radius r, two thin disc, each of mass m and radius r are attached as shown in the figure to form a rigid body. दो डिस्क हैं, दोनों को जोड़ के एक रिजिड बॉडी बना रहे हैं। Rotational inertia of this body, ठीक, about an axis perpendicular to the plane of disc B, इनमें से एक डिस्क के perpendicular to the plane and passing through the center, passing through the center चाहिए। दो डिस्क हैं बनी हुई फिगर में, ये है डिस्क ए, ये है डिस्क बी। इन दोनों डिस्क में बिल्कुल टेंजेंट पे ऐसे टच पे हैं। इस डिस्क के नॉर्मल, जैसा अगर ये एक्स वाई प्लेन ले लें बोर्ड, तो इस डिस्क के नॉर्मल ये वाली एक्सिस होगी जेड एक्सिस, ये वाली जो एक्सिस होगी वो जेड एक्सिस। तो जेड एक्सिस के अबाउट चाहिए। हाँ, किसी को कोई डाउट है? नो एनी डाउट। अच्छा, नॉट नो एनी डाउट, अच्छा डाउट नहीं, you don't have any doubt, okay thank you. तो अगर हम बी से परपेंडिकुलर ले लें axis, perpendicular to the plane and passing through the centre, तो इसके अबाउट हमें इस पूरे सिस्टम का Moment of Inertia चाहिए। चार ऑप्शन दे रखे हैं, two M R square, three M R square, four M R square, five M R square. करते हैं, सबसे पहले कॉन्सेप्ट करते हैं क्योंकि कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन तो बदलते रहेंगे बट कॉन्सेप्ट तो आपको याद रखने हैं। तो देखो कॉन्सेप्ट ये है, जब भी कभी Moment of Inertia हमें कंपोजिट सिस्टम का चाहिए होता है जहां पे एक से ज्यादा बॉडीज हों, तो आप अलग-अलग बॉडीज का Moment of Inertia निकालो। Moment of Inertia एक स्केलर क्वांटिटी होती है, स्केलर की तरह ऐड होती है, स्केलर की तरह सब्ट्रैक्ट होती है। तो कंपोजिट सिस्टम का Moment of Inertia उसके इंडिविजुअल जो बॉडीज जिनसे मिलकर वो बनी है उन सबके Moment of Inertia का सम होगा। कंपोजिट सिस्टम का Moment of Inertia उसके इंडिविजुअल बॉडीज के Moment of Inertia का सम होगा। अलग-अलग Moment of Inertia जो आए हैं उनको जोड़ दो तो टोटल Moment of Inertia निकल आएगा। तो करना क्या है, करना ये है। अच्छा एक और चीज, ये तो पहली चीज, दूसरी चीज, दूसरी चीज एक और है भैया इंपॉर्टेंट, और वो ये है कि जब Moment of Inertia आप इंडिविजुअली निकाल के जोड़ रहे होगे तो आपको एक्सिस पे भी तो फोकस करना पड़ेगा। भाई अब डिस्क है, जैसे इस डिस्क का सेंटर के about M R square by two, इस डिस्क का भी अपने सेंटर के about M R square by two, मतलब जब इसके सेंटर के अबाउट पूछोगे पूरे सिस्टम का तो इसका तो एम आर स्क्वायर बाई टू है, बट इसका थोड़ी ना, इसका तो अपनी खुद की एक्सिस के about M R square by two था। एक्सिस को ट्रांसफॉर्म करना पड़ता है, एक्सिस बदलनी पड़ती है, और जब एक्सिस बदलनी पड़ती है क्योंकि जिस एक्सिस के अबाउट सिस्टम का चाहिए तो सारे Moment of Inertia उसी एक्सिस के अबाउट पता होना चाहिए, तब आपको दो थ्योरम लगानी पड़ती हैं। समझ गए होगे कौन सी, थ्योरम ऑफ Parallel axis और theorem of perpendicular axis. Case to case basis पे जहां जरूरत जैसी हो वहां पे आपको थ्योरम ऑफ Parallel axis और थ्योरम ऑफ perpendicular axis लगानी पड़ती है। तो करते हैं यहाँ पे, देखो ऐसा है, ये डिस्क है, मैं अलग ही बना लेता हूं फिगर, ये, ये इस डिस्क का इस एक्सिस के about M R square by two होता है, इसके अपनी एक्सिस के about M R square by two होता है, इसी के अबाउट पूछ रहे हैं। तो देखो ये अगर डिस्क ए बी है, ये ए है, तो टोटल Moment of Inertia होगा बी का प्लस ए का। बी का अपनी इसी एक्सिस के about M R square by two है, लेकिन ए का अपनी एक्सिस के about M R square by two था, बट ये इसके अबाउट कितना होगा। तो यहां पे कौन सी एक्सिस लगाएं, कौन सी थ्योरम लगाएं, कौन सी थ्योरम लगाएं, एक्सिस थ्योरम। दो एक्सिस हैं, ये वाली एक्सिस और ये वाली एक्सिस, ये दोनों आपस में क्या हैं, ये दोनों आपस में क्या हैं, ये दोनों आपस में पैरेलल हैं। और पैरेलल एक्सिस में कौन सी थ्योरम लगती है, Parallel axis theorem. क्या होती है Parallel axis theorem? ID is equal to ICM plus MD square. क्या होती है Parallel axis theorem? ID is equal to ICM plus MD square. तो आईसीएम इसके सेंटर ऑफ मास के about M R square by two है, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितनी है, तो आर ये आर ये, भाई ये भी रेडियस है और ये भी रेडियस है, है ना, तो इनके बीच में डिस्टेंस कितनी हो गई, टू आर। तो आईसीएम हो गया M R square by two, plus M D square में हो गया एम इंटू टू आर का whole square, M R square by two plus M R square हो गया एम आर स्क्वायर, और टू का स्क्वायर हो गया फोर एम आर स्क्वायर, तो M R square plus four M R square हो गया five M R square, and five M R square, that is fourth option is the correct answer for this problem. I hope you are getting this. समझ में आ गया होगा। Moment of Inertia जुड़ते तो हैं, बट भाई एक्सिस भी तो देखनी पड़ेगी। भाई हमें टोटल Moment of Inertia के लिए ए और बी का जोड़ना था, बट ए का और बी का उसी एक्सिस के अबाउट है कि नहीं ये तो कंफर्म करना पड़ेगा ना। तो जैसे ए का हमें अपनी एक्सिस के अबाउट पता था, तो उसको बी की एक्सिस पे लाने के लिए हमने Parallel axis theorem लगाई। तो एक तरीके से Parallel axis theorem का एप्लीकेशन भी था, और फिर हम लोगों को Moment of Inertia जोड़ने भी थे, और डिस्क का Moment of Inertia पता भी होना चाहिए, मास का बाई टू होता भाई सेंटर से जाने वाली नॉर्मल एक्सिस के अबाउट। तो इसी टाइप के कंबाइंड कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन नीट में आ सकते हैं, और नीट में इस बार लिख के रख लो Moment of Inertia composite system जरूर आएगा। डिस्क की बजाय कुछ और हो सकता है, बट तरीका ये रहेगा, सबको Moment of Inertia एक ही एक्सिस पे लाके ऐड करना है। अगला क्वेश्चन करते हैं।